देश वाच्वज के जीवन को देश की अर्थववस्था को कोरोना के प्रभाव से जल्दी से जल्दी बहार मिकालना आज हमारी प्राथ्पिक का है इसमें हम भूमी का रहेगी नेशनल इन्फार्ट्रेक्टर पाइप्लाइन प्रोजेक्ट की इस पर एक सो दस लाग करोड उससे भी जानदा खर्च किये जाएं इसके लिए अलग अलग सेक्टर्स में लगबग साथ हजार प्रोजेक्स की पहचान कर ली गई है इसरे देश के ओवराल इन्फार्ट्रेक्टर रेवलेब्मेंट को एक नई दिशा भी मिलेगी एक नई गतिमी मिलेगी और इससे हमेशा है कहा जाता है ऐसे संकरी की गड़ी में जितना ज़्यादा इन्फार्स्रेक्टर को बल दिया जा जाएं ताकि आर्थिक गतिमीदी बढ़ती हैं लोगों को रोजगार मिलता है काम मिलता है उसके जुड़े हुए कई काम एक साथ चल जाते हैं छोटे बड़े उद्यों किसान हर मद्यमबर को इसका बहुत लाव होता है और आज मैं एक बास्वरन करना चाहता है जब अटल्वियारी वाजपाई हमारे देश के प्रधान मत्री से तब उन्होंने स्वरनिम चतुर भूच की एक बहुत बड़ी दुर्गामी असर पाइदा करने वाली योजना को प्रारंब किया था और देश के रोड नेट पर के इंफासेक्टर को नेट जनरेशन पर ले गए थे आज भी वो स्वरनिम चतुर भूच की तरफ देश बड़े गर्व से देख रहा हमारा हिंदुस्थान बदल रहा है देख रहा है मेरे प्यारे देशवाष है कि अटल जीचमे अपक windows का समय में काम किया लेकिन अब हमें उसे आगे हमें नहीं और ले जाना है और अब हम साहिलोग में नहीं चल सकते हम इंफासे से ढमन पॉन का airport से खबन रेल respond दो सनद 3ल hail एसी स्थी ने चली अब हमें सारा infrastructure एक comprehensive हो इंटी ग्रेटेड हो एक दूसरे के पुरस हो रेल से रोड पूर्द हो रोड से सीपॊर्ट पूरख हो सीपौu से पौ cigarette हो यह में अक सदी के लिए हमें multi-modal connectivity infrastructure इसको जोड़ने के लिए हम आगे बढ़ रहे हैं और यह नया आयाम होगा बहुत बड़ा सपना ले करके इस पर काम शुरू किया है और मुझे विश्वार है यह साइलोस को खतम करके हमारे इस सारी व्यवस्ता को एक नई ताकत देंगे इसके साथ साथ हमारे समुद्री तट विश्व व्यापार में समुद्री तटों का अपना बहुत महत्पः होता है जब हम पौर्ट लेट development को लेकर के चलें तब हम आने वाले दिनों में समुद्री तट के पुरे हिस्थे में फोर लेंड रोड बनाने की दिशा में एक आधुनिक इनफास्ट के गई हम काम करेंगे